हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? क्लास टेंथ का इस बार बोर्ड का एग्जाम है सभी सब्जेक्ट्स का, और मैथमेटिक्स का भी बोर्ड का एग्जाम है दोस्तों। और कई स्कूलों में प्री बोर्ड चल रहे होंगे, कई स्कूलों में प्री बोर्ड जो है वो जनवरी में छुट्टियों के बाद हैं, कईयों में 24 दिसंबर यानी कल परसों में प्री बोर्ड है, और कई स्कूलों में जनवरी में सेवन्थ या नाइन्थ जनवरी के बाद प्री बोर्ड है। दोस्तों जिन स्कूलों में दो दो प्री बोर्ड हैं, ऑब्वियसली वहाँ बच्चा आप में काफ़ी समय लगा रहा है और उसको सेल्फ स्टडी का टाइम भी थोड़ा कम मिल रहा है। तो मुझे क्या लग रहा है, मुझे लग रहा है बच्चे ने NCERT कर ली है, NCERT exemplar के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिए हैं। अब उसके पास क्या है, देखिए बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, ट्विस्ट करके आ सकता है, आपकी NCERT के क्वेश्चन को मोल्ड करके दिया जा सकता है। एक हमने वीडियो बताया था कि आपको कि Sample Paper में पैटर्न क्या है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का। तो हमने क्या करा है, अपने एक्सपीरियंस से, लास्ट 25 इयर्स के एक्सपीरियंस से हम लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस, मोर देन 850 क्वेश्चंस यानी 850 से ऊपर क्वेश्चंस हमने आप लोगों के लिए बनाए हैं। एक छोटी सी बुक बनाई है आप लोगों के लिए, CBSE board special mathematics. अब इस बुक में क्या है दोस्तों, इस बुक में मेरे पास एक इंडेक्स है जो मैं आपको हल्का से पहले दिखा देता हूँ एक बार, और थोड़ा इसको जूम कर देते हैं। देखिए इस बुक में मेरे पास पहले है chapter wise one mark questions, और फिर मेरे पास चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, फिर मेरे पास high order thinking skill issued by CBSE, जो कि CBSE ने बहुत पहले इशू किए थे अराउंड 2010 से पहले, वो सारे क्वेश्चंस मेरे पास हैं। फिर मेरे पास एडिशनल क्वेश्चन है जो हम लोगों को लगता है हॉट्स हैं, जो AVTE की टीम को लगता है वो क्वेश्चंस आपके पेपर में आ सकते हैं। फिर मेरे पास CBSE Sample Paper 2010 है, जब 80 मार्क का लास्ट पैटर्न CBSE ने बनाया था, तो वो भी मेरे पास, ध्यान से देखिए यहाँ पर ये पेपर है, ये तीन सेट मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, ऑल इंडिया, Delhi बोर्ड और, अ, अ, आउटसाइड Delhi, और फिर तीन पेपर हम लोगों ने बनाए हैं। फिर CBSE का Sample Paper है 2017-18 का, जो मैंने आप लोगों को उस दिन मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन बताया था पिछले वीडियो में, और फिर दो पेपर हम AVTE आपको दे रहे हैं। इस बुक के सारे आंसर्स एंड में हैं, सॉल्यूशंस नहीं है, आंसर है। अब आपको ये बुक लेनी हो तो क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यदि आपको ये बुक लेनी है इंडिया के अंदर तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पर एक हमारा Paytm नंबर लिखा हुआ है। इस बुक की कॉस्ट है 200 रुपीज़, लेकिन यदि आपको इस बुक को शिप कराना है तो आपको 100 रुपीज़ नॉमिनल चार्जेस देने पड़ेंगे, यानी 200 प्लस 100 300। यदि आप ये बुक अपने आप कलेक्ट कर सकते हैं तो हमारा एक नीचे Address लिखा हुआ है साउथ Delhi का, आप वहां से आप आके ये बुक ले सकते हैं। बट आप पहले Paytm करिए, जब आप Paytm करिए तो मैं आपको नंबर बता देता हूँ, double eight zero two one six nine triple zero. I repeat, double eight zero two one six nine triple zero. जब आप हमें Paytm करेंगे तो उसका screenshot भेज दीजिएगा और अपना नाम लिखना मत भूलिएगा, अपनी लोकेशन का प्रॉपर Address, क्योंकि हमें आपको शिप करना है, आपको अपना रेजिडेंशियल Address लिखना पड़ेगा। और ध्यान रखिएगा हमारे को आपको पूरी डिटेल देनी पड़ेगी। यदि अपना आप हमें स्कूल का नाम भेजेंगे वो भी बहुत अच्छा रहेगा।
और इस बुक को पाने के लिए आपको सिंपल सा एक नॉमिनल कॉस्ट 200 रुपीज देनी पड़ेगी। अच्छा दोस्तों, सपोज आपको इस बुक में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप, अ, क्वेश्चन नंबर लिख के भेज देंगे तो हम आपको सोल्यूशन भेज देंगे हिंट के साथ। मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Wishing good luck, stay tuned with AVTE channel.